जब से चैट जीपीटी आया है ना, तब से कुछ लोगों का copy writing, copy paste, proof reading या फिर कंटेंट राइटिंग बड़ा फेवरेट काम बन चुका है। इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। टेक्नोलॉजी को वही लोग यूज़ करते हैं जो टेक्नोलॉजी को जानते हो। अगर आपको गूगल से सर्च करना आता है, अगर आपको चैट जीपीटी से कुछ लिखवाना आता है, तो भैया आज की वीडियो में आपको एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन ऐसे काम बताऊंगा जो आप बगैर एजुकेशन, बगैर डिग्री, बगैर इन्वेस्टमेंट के कर सकते हो। और मजे की बात, विड्रॉ भी आपको जैज़ कैश इजी पैसे में मिलेगा, लेकिन कैसे, ये आपके साथ वीडियो की डिटेल में शेयर करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके अपने चैनल digizon पे खुश आमदीद और शहबाज अहमद की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले देखें, ये आपके सामने पेपाल है। पेपाल को छोड़ें, पेनियर है जनाब। तो पेनियर आपको पता है पाकिस्तान में अवेलेबल है। हमने पेनियर पे अकाउंट बनाने का तरीका भी बताया है। अगर आपको आता है तो ठीक, नहीं आता तो फ़ौरन से इस तरह करके यूट्यूब को ओपन कीजिए। यूट्यूब को ओपन करके यहाँ पे लिखें how to make Payoneer account, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों जब आप यहाँ पे लिखेंगे how to make Payoneer account तो आपके सामने आ जाएगा पेनियर अकाउंट बनाने का तरीका या फिर पेयर अकाउंट बनाने का तरीका। तो जनाब यहाँ से देख के आप पेनियर अकाउंट बना सकते हैं। ये देखें, ये है वीडियो जिसको देख के आप वेरीफाइड पेनियर का अकाउंट बना सकते हैं। ये प्रॉब्लम भी आपका हल हो गया। मैं बड़ा स्टेप बाय स्टेप चलने वाला हूं ताकि आपको सारा काम बता सकूं। अब ये प्लेटफॉर्म कौन सा है, मैं यहां पे आता हूं बिल्कुल खाली, गूगल से, गूगल से काम शुरू करता हूं। यहां पे आके मैं लिखता हूं Text Master. Text Master मैंने लिखा, एंटर प्रेस किया तो यहां पे आ गया text master dot com. Okay, इसके ऊपर मैंने क्लिक कर दिया और अब ये प्लेटफॉर्म मेरे सामने। सबसे पहले आपने यहां पे अकाउंट बना, उसके लिए आप क्रिएट एन अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे। मैंने आपके सामने क्रिएट एन अकाउंट के ऊपर क्लिक किया। सबसे पहले आप ईमेल दें, उसके बाद यहाँ पासवर्ड दें, उसके बाद कंफर्म पासवर्ड दें, मतलब यही पासवर्ड आपने यहाँ पे दोबारा लिखना है। लो, मैंने दोबारा लिखा। उसके बाद ये फर्स्ट नेम है, यहाँ पे फर्स्ट नेम देंगे, लास्ट नेम देंगे और I am not robot के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे रजिस्टर्ड हो जाएंगे। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट वो क्या है, रजिस्टर्ड एज। आप क्या करना है यहाँ, यहाँ पे अपने लोगों को काम देना है, या लोगों ने जो काम दिया है वो करना है। अरे भाई, हमने लोगों का काम करना है।
उसके लिए ट्रांसलेटर एंड कॉपीराइटर पे क्लिक करेंगे और ये सारा हो गया। उसके बाद इसको क्लिक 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 कर दिया। ये है आपका रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस। इस तरह आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाएगी। लेकिन मैंने क्यों करनी है, मैंने तो पहले यहां से अकाउंट बनाया हुआ है, इसलिए मैं लॉगिन पे क्लिक करूंगा। लॉगिन पे क्लिक किया, यहां मेरा ईमेल पासवर्ड है तो यहां से मैं लॉगिन हो गया, अकाउंट बनाना यहां पे मुकम्मल हो गया। इतना आपको समझ आ गया। अब यहां पे आपने क्या करना है, यहां पे आपने काम कैसे तलाश करना है, यहां से आपने पैसा किस तरह कमाना है, उसके लिए ये टीएम जो लिखा हुआ है टेक्स्ट मास्टर के साथ, ये आपके पास तकरीबन 9 डॉट बने हुए हैं, इनको छोड़ें। इसके साथ है माई टास्क। माई टास्क के ऊपर आपने क्लिक करना है तो यहाँ पे आपके पास आ जाएगा find a task random, find a task random, इसको भी छोड़ दें। यहाँ पे टास्क आएंगे कब, जब आप प्रोफाइल मुकम्मल करेंगे। ये है आपकी प्रोफाइल, तो यहाँ पे आ गए माई प्रोफाइल के ऊपर। माई प्रोफाइल के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पे है जनाब आपका नाम, फादर नेम, यहाँ पे आपकी डिग्री, यहाँ पे आपकी इंग्लिश, उसके बाद है बिलिंग इंफॉर्मेशन, नाम, फादर नेम, यहाँ पे सिटी, पोस्टल कोड और उसके बाद ये आपका आइडेंटिफिकेशन नंबर। यहाँ पे आपने कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, कौन से हैं, यहाँ पे आप अपना पर्सनल आईडी अपलोड कर सकते हैं तो ठीक है, आईडी कार्ड अपलोड करते हैं, अपलोड फाइल, यहाँ से फाइल लेते हैं और एग्जांपल के तौर पर मैं कोई पिक्चर यहाँ पे लगा देता हूँ ताकि यहाँ से पता चले हमने कोई अपलोड कर दिया है। ओके जी, उसके बाद आर यू मेल फीमेल यहाँ पे हो गया। उसके बाद what are the areas of expertise, आप कौन से एरिया में एक्सपर्ट हैं, लाइफस्टाइल, लग्जरी, लीगल, फाइनेंस किस में है, तो यहाँ पे मैंने फाइनेंस एंड लाइफस्टाइल को कर दिया। फाइनेंस में क्या है, मैं कहता हूँ एसेट मैनेजमेंट में हूँ, बैंकिंग में हूँ, इंश्योरेंस में हूँ, ठीक है जी। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एसेट मैनेजमेंट, ओके। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बैंकिंग, ओके। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जनाब आपके सामने इंश्योरेंस, ओके, यहाँ पे हो गया। उसके बाद योर इंटरेस्ट, किस में आपका इंटरेस्ट है, स्पोर्ट्स में है, बिल्कुल है, स्पोर्ट्स में एथलेटिक वो तो मैं रहा हूँ, फिटनेस जी ठीक है, जिम्नास्टिक ठीक है, रनिंग ठीक है, winter sports not at all, okay ji. Your skills कौन सी हैं, सब टाइटलिंग है, what is your writing skills कौन सी है, फाइनेंस राइटिंग है, ग्राफिकल सॉफ्टवेयर कौन सा है, एडोब है, ठीक है। I am interested in working for non-profit organization. I am interested in working on sensitive content. No, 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 no. I am interested in working with PEMT task. Do not receive email alert. Okay, यहाँ पे कर दिया, सेव पे मैंने क्लिक कर दिया।
जब मैंने सेव पे क्लिक किया तो यहाँ पे मेरी प्रोफाइल मुकम्मल हो गई। अपलोड फोटो, अब यहाँ पे हमने फोटो भी तो अपलोड करनी है। लो जी, यहाँ पे ये मैंने फोटो को यहाँ सेलेक्ट किया और अब यहाँ पे फोटो अपलोड करने का प्रोसेस मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पे क्या रह गया है। As a copy writer, copy writer के ऊपर मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे है, क्लिक here पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे कॉपी राइटिंग का काम है जी, काम है। सिलेक्ट लैंग्वेज कौन सी है, लैंग्वेज है यहाँ पे हमारी English. Okay, English to UK USA, तो यहाँ पे please add any additional comments optional है, नहीं जी कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। ये यहाँ पे हो गया। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट आ जाए, नेक्स्ट यहाँ पे है आपके पास ट्रांसलेटर, ट्रांसलेटर पे क्लिक किया, क्लिक here पे आते हैं, दोबारा से हम यहाँ पे आ गए, ट्रांसलेटर को सिलेक्ट किया, यहाँ पे लैंग्वेज कौन सी है, लैंग्वेज है हमारी इंग्लिश, इंग्लिश पे आ गए और इंग्लिश टू जनाब यूके किंगडम कंटिन्यू पे क्लिक किया, यहाँ पे हो गया। अब ये देखें यहाँ पे सक्सेसफुली हो चुका है। अब यहाँ पे आपने डाटा दे दिया और डाटा देने के बाद ये खुद आपसे कांटेक्ट करेंगे और आपको कहेंगे कि हमने आपका डाटा पढ़ लिया है, ये असाइनमेंट है, कर सकते हैं। अब ये आप पे डिपेंड करता है आप करते हैं कि नहीं करते। ये दोस्तों एक छोटी सी मीडियोकर सी वेबसाइट मैंने आपके साथ शेयर की है। I am sure कि आपको काफ़ी अंडरस्टैंडिंग हुई होगी, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो जनरली एक बात आपको कहूँ, सबसे बेस्ट ये है कि आप चार कामों में से कोई काम सीख लें। पहला काम है कि आप यूट्यूब को ज्वाइन करके यूट्यूबर बन जाएं। दूसरा काम है कि आप ब्लॉगिंग में से कोई वेबसाइट पकड़ के उसके ऊपर कंटेंट अपलोड करें और उससे पैसा कमाएं। तीसरा, कोई स्किल सीख के फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म पे आएं और वहां पे अपनी स्किल्स को, अपनी सर्विसेज को देखकर पैसा कमाना शुरू कर दें। और नंबर फोर, ई कॉमर्स पे आ जाएं। इसके अलावा आप एफिलिएट मार्केटिंग भी कर सकते हैं, सोशल मीडिया मार्केटिंग भी कर सकते हैं, डिजिटल मार्केटिंग भी कर सकते हैं। बहुत सारे आपके पास ऑप्शन हैं। इस तरह की वीडियो इसलिए आपके साथ शेयर करते हैं ताकि आपको कुछ नया कंटेंट दिया जा सके। अल्टीमेटली इनमें आपकी इन्वेस्टमेंट तो होती नहीं, लेकिन बगैर इन्वेस्टमेंट के जब आप काम करते हैं तो डेफिनेटली कुछ हर्डल्स भी आपको आती हैं और वो तब सॉल्व होती हैं जब आप कोई चीज़ सीखते हैं। तो इसलिए दोस्तों हमेशा अपने ऊपर फोकस करें, स्किल के ऊपर फोकस करें, डेवलप करें अपने आप को, अपने आप को ग्रो करें ताकि आप किसी एक चीज़ पे कमांड हासिल करके फ्यूचर में आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकें। ये एक छोटी सी वीडियो थी आपके साथ शेयर की। जो भी आपका ऑनेस्ट फीडबैक है कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नए आइडिया के साथ, नई सोच के साथ और आपकी भरपूर सपोर्ट के साथ। और आखिर में एक अनाउंसमेंट देता चलूं, बहुत सारे लोग कहते थे सर हम आपके पास कोर्स करने आना चाहते हैं, तो ज़रूर आइए। अब हमने पाकिस्तान के किसी भी शहर से आने वालों के लिए हॉस्टल का अरेंज कर लिया है। आप एक अच्छे हॉस्टल में रह के albarizon के साथ मिल के स्किल्स ले सकते हैं और घर बैठ कर अर्निंग कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह की अमान।